हेलो दोस्तों, मैं हूं अभिषेक, आपका Self Repair GURUji. दोस्तों यहाँ पे मैंने अमेज़न से एक बहुत ही यूज़फुल प्रोडक्ट ऑर्डर किया है, ये देखिए, और बहुत अच्छा पैकेट में आया ये build skill pro. और ये एक्चुअली spray gun है इलेक्ट्रिक वाला। और इसके पहले मैंने वैक्यूम क्लीनर वाला यूज़ किया था, जो न्यूमेटिक वाला आता है spray gun, वो मैंने यूज़ किया था। बट उसमें है कि अगर आप घर में यूज़ करना चाहते हैं तो फिर वो डिफ़िकल्ट हो जाता है, क्योंकि उसमें फिर एयर कंप्रेसर चाहिए, बहुत सारा अटैचमेंट चाहिए, पाइप, ये सब, तो वो हो नहीं पाता। और ये जो सिंपल मैंने मंगवाया है इसलिए क्योंकि अगर आपके पास कार है, मोटरसाइकिल है, या घर में ही कुछ पेंट करना चाहते हैं, तो ये मुझे अच्छा लगा, जस्ट मैंने ऑर्डर किया है। और ये देखिए बहुत कुछ दिया हुआ है भाई, ये देखिए सब कुछ मैंने पहले बाहर निकाल लेता हूँ। ये देखिए यहाँ पे ओके, और यहाँ पे ये मैनुअल दिया हुआ है, और इसमें अब कुछ नहीं है। तो build skill pro कुछ ऐसा दिखेगा ये मशीन। और यहाँ पे ये जो है I think कितना एम एल का है ये, इसमें around three hundred five hundred M L का है ये, नहीं I think seven hundred M L तक यहाँ तक किया हुआ है। और ये देखिए सही है, और ये बहुत हेवी लग रहा है। ये देखिए ये जो मशीन है कुछ ऐसा है ये build skill pro. Last time मैंने ड्रिल लिया था इसका, तो कुछ ठीक काम कर रहा था, तो मैंने ये भी परचेज़ किया है। ये देखिए, तो यहाँ पे एक एक करके देखेंगे कि क्या क्या है इसमें। तो ये जो है ये मोटर वाला पोर्शन है जो कि एयर को प्रोड्यूस करेगा, और इसमें हाई प्रेशर पे एयर चाहिए। तो ये कितने वाट का है एग्जैक्टली, सेवन फिफ्टी वाट, मतलब काफ़ी होता है। और यहाँ पे इसको लगा के देखते हैं कि कैसे ये काम करता है। ये देखिए, तो ये देखिए एक्चुअली ये प्रेस होगा तब ये काम करता है। और अगर एयर प्रेशर की बात करूं तो बहुत ज़्यादा हाई फ्लो है इसका।
ठीक है। तो ये हो गया मेन आपका मोटर और ब्लोअर टाइप का असेंबली। उसके बाद यहाँ पे आ, ये नोज़ल हो गया, ठीक है। और ये आप बोलेंगे कि ये टिल्ट क्यों है इस तरह से, तो सपोज ये अगर इस तरह से लगेगा और अगर आपको कहीं ऊपर मूव करके करना है तो बॉटम में भी जो रहेगा पेंट वो भी यूज़ में आ जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसमें मैंने अभी देखा है, तो ये देखिए, ये देखिए कुछ इस तरह से ये काम करेगा, इसीलिए दिया हुआ है। ये देखिए अगर ऊपर कर रहे हैं तो ये नीचे में जो भी रहेगा, और अगर नीचे कर रहे हैं तो इस साइड में जो भी है वो सब काम में आ जाएगा, ठीक है। और ये इस तरह से सेट यहाँ पे इस तरह से होगा। ये देखिए यहाँ पे इसको लगाना है इस तरह से। ये देखिए यहाँ पे स्लॉट बना हुआ है, यहाँ पे आएगा और ऐसे घुमाना है, ये क्लिक का साउंड आएगा तो ये आपका फिट हो जाएगा। बाद में जब निकालना होगा इसे तो ऐसे करके इसको घुमाना है, ये आपका बाहर आ जाएगा। बहुत ही सिंपल है। और ये देखिए कुछ इस तरह से। और ये देखिए मैं अगर ऑपरेट करूँ तो, और जब पेंट इसमें डालेंगे तो ये इस तरह से ये आ जाएगा। तो इस तरह से ये गन काम करेगा आपका। ये देखिए air gun, electric air gun, बहुत ही सिंपल और इसमें कोई भी एयर कंप्रेसर ये सब का टेंशन नहीं है। और इस तरह से आप इसको प्लेस कर सकते हैं। और एक चीज़ जो कि यहाँ पे आप देख रहे होंगे ये क्या है, तो ये विस्कोसिटी को मेज़र करने के लिए है, एक आपको अंदाज़ा मिलेगा इससे। तो ये देखिए इसमें दिया हुआ है पूरा चार्ट कि कितना का कितना फ्लो होना चाहिए। तो ऑयल एन एम एल, ये पूरा कंटेनर बीस से साठ सेकंड में बाहर आना चाहिए, ऑयल बेस्ड प्राइमर, सब कुछ इसमें दिया हुआ है, ये सब कुछ है और मैनुअल में सब कुछ दिया हुआ है इसमें। और ये क्या है, ये ये देखिए जॉग व्हील, ये क्या है, तो ये एक्चुअली जब आप यूज़ करेंगे तो इसका आपको समझ में आएगा फ्लो जब रहता है कैसे इसका फ्लो बाहर निकले पेंट किस पैटर्न में। और यहाँ पे इसका भी एडजस्टमेंट आप कर सकते हैं, हॉरिजॉन्टल चाहिए, वर्टिकल चाहिए, तो ये सब एडजस्टमेंट आपको समझ में आएगा जब आप पेंट करेंगे तो। और इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट होता है वो है इसे क्लीन करने का। तो क्लीन जब आपका यूज़ हो जाइए तो ये देखिए ये आपका मेटल का इसमें ये रहता है, ये देखिए, इसमें मेटल का पार्ट रहता है, इसमें भी और यहाँ भी। तो ये आपको अच्छे से क्लीन कर लेना है। ये ऐसे डिटैच हो जाएगा जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था। इसको आपको साइड कर लेना है पेंट करने के बाद, इसका कोई टेंशन नहीं है। उसके बाद ये जो है इस पोर्शन को आपको पूरा अच्छे से क्लीन कर लेना है और फिर स्टोर करना है, नहीं तो पेंट उसमें चिपक जाता है तो फिर वो इरिटेट करता है बाद में। तो ये है, तो ये था ये आपका electric paint gun. और फ्यूचर में मैं इसको यूज़ करूँगा, उसके बाद बताऊँगा ये कैसे काम कर रहा है। और यहाँ पे एक चीज़ और इम्पॉर्टेंट है, यहाँ पे एक आपको क्लीनिंग के लिए दिया हुआ है। ये देखिए, नोजल क्लीन करने के लिए, पाइप क्लीन करने के लिए बहुत अच्छा दिया हुआ है, तो ये भी सही है। तो यही था, और मैं यूज़ करता हूँ, फ्यूचर में मैं बताऊँगा कि कैसा काम कर रहा है। और ये जो रहता है आपका आ, ये कन्वीनियंट तो होता है स्प्रे पेंट, इस तरह का एरोसोल स्प्रे पेंट, पर बहुत कॉस्टली पड़ जाता है। मतलब अच्छी क्वालिटी का दो सौ अढ़ाई सौ रुपया और थोड़ा सा इसमें रहता है, ये देखिए। तो इस हिसाब से आप कर सकते हैं। और आप लोगों का एक कंप्लेन रहता है कि ये पेंट से धुल जाता है। और <laughs> दोस्तों हाँ, अगर आप अच्छे क्वालिटी का नहीं लेते हैं तो थोड़ा सा भी उस पर पेट्रोल गिरेगा। ऐसे पेट्रोल गिराना क्यों है? और पेट्रोल अगर उसे क्लीन होता है तो उसका भी एक मेरिट है कि फ्यूचर में अगर कभी आपको क्लीन करना है तो आपको सैंड पेपर से उसे क्लीन करने का जरूरत नहीं है, जस्ट पेट्रोल डाल के उसे क्लीन कर लीजिए तो हट जाता है। तो उसका एक एडवांटेज भी होता है। तो ये है, तो मैं इसका यूज़ करूँगा फ्यूचर में पेंट करने के लिए, और आप लोग देख सकते हैं फ्यूचर में फीडबैक दूंगा कि कैसा ये काम कर रहा है, क्या अच्छा था, क्या बुरा था, क्या मेरिट था। अभी मैंने यूज़ नहीं किया है इसे, इसके पहले मैंने अलग अलग तरह का यूज़ किया, बट इलेक्ट्रिक वाला मैंने यूज़ नहीं किया है, और बताऊंगा मैं। तो दोस्तों प्लीज़ लाइक किया, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, चैनल सब्सक्राइब करो, साथ में उस बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो आपके लिए बनाऊँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके और आप उसे सबसे पहले देख सकें। और अगर आपको भी ये परचेज़ करना है तो मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से आप जा कर के परचेज़ कर सकते हैं। And task thank you thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।